अब बॉड़ीं बच्छों क्या रख्तम मेमोरेल सीग्येसी स्कूल मुगोर आपको स्वागत करता है बच्छों पिछले कक्षा में हरीयर कांकर पार्ट में लेकर जिखे गाउं कौन सा था और तो उस गाउं ता लेकर जी के बाड़े में पिछले कक्षा में चर्चा के यह थे अनल्य जिए के नहां जांए तालावे गाउं के मिलाके निवा गाउं के मिला है तो दोसरा बर्गत का प्यव था कौन है थाकुरजी का विशाल मंदिर तो इसे तीम स्तलों से वह गाउं प्रशिद्ध अबर लेकरजी कहते हैं तो उस गाउं में मंदिर था थाकुरजी का मंदिर थाकुरजी के मंदिर से क्या हुआ था मंदिर का प्रभाव उस गाउं पर बहुत पड़ा था तो उससे क्या हो था पूरा पूरा गाउं के लोगों ने मंदिर को अपने भक्ति के साथ भक्ती में कुछ भी देने के लिए लोग तैयार था ऐसा प्रभाव मंदिर लोगों में डाल दिया वह क्याक्यवटमने मंदिर को दिये पहार के रूप में क्या क्या दिये थे यह सब आपकल चर्चा किये हैं आए बैच्छों देखेंगे आगे लेकर जी क्या होते हैं ठाकुर जी का काम लोगों के अंदर ठाकुरुजी के प्रति भक्ति भावना पैदा करना तता धर्म से विमुक हो रहे लोगों को रास्ते पर आणा है देखो विमुक मतलब अलग है धाकुरजी को मंदिर का इंगर देश का देश मतलब लोग इस तरह माणते हैं धाकुरुजी का काम अद्धिर भग्वान का क्या था लोगों के अंदर ठाकुरुजी के प्रति भक्ति भावना पैदा करना तता धर्म से विमुक हो रह तब इसका एके राम ताप समझ लोग जो लोग अधर्म पर चलते हैं उन लोगों को क्या करना धर्म के रास्ते पर लाना भगवान को लोग डरते रहते हैं चीक है भगवान के धर से लोग बूरे नाम करने के लिए डरते हैं वही डर्म लोगों में पैदा करने के लिए ठाकुर भी प्रेत्न कर रहे हैं ठाकुर बादी में भजन किर्तन की आवाज बराबर गुंचती रहती हैं मंदिर में पूजा करने समय प्रार्तना गीत गादे रहते हैं और क्या कहते हैं नोंने भजन किर्तन की आवाज बराबर ग चपेट में आता है चपेट मतलब गेरा चारो और से चारो और से गेरा जोड़ों थे तर भाड मतलब फ्लडड पाणिया तर परसो दिन उसी तर भाड या सूखे सूखना मतलब बहुत ज्यादा गर्मी के दिनों में बरसा अपना होता है पूरा सबी खेत सूख जाते हैं वनगोद है तर भाड भी मुपलोगा तो वनगोद है गाव जब भी बाड या सूखे की या सूखे से गेरा में आता है या चपेट में आता है ठाकुर बारी के अहाते में तंबो लग जाता है अहात मतलब चार दिवात चार दिवात मतलब चारो वोल ठाकुर के आहाते में तंबो लगा जाता है लोग और ठाकुर बारी के साथों शंत्र अखंड के हरीकिरतन शुरूर कर देधे तो बाड़ा या या आतो आप गुदी, वार यास हुखे की चपेट में आता है, तो उस समय लोगमनी क्या करते थे, धाकुरुबारी के चारोर, लव रौंड, क्या करते थे वे तंबु लगा जाता है, तंबु मतलब जोबडी मुद्धे न, छीगे, मतलब पानी अंदर न आने के नि, छीगे, पानी को बा करना शुरु कर दे थे, भगवान की प्रातना करना शुरु कर दे थे, इसके अधिरिक्त, गाउं में किसी भी पर्व त्यवहार की शुरुवात है, खाकुरुबारी से ही होती है, इसके अधिरिक्त, मतलब या इसके अलावा, या सभी गाउं के अलावा, और गाउं में, इसके अधिरिक्त, गाउं में किसी भी पर्व या त्यवहार, ठीक है, पुर्वात तो सबसे पहले गुलाव खाकुर्जी को ही चडाया जाता हlor में, समय घर् refugee का पहला दीप आकुर बारी में ही जलता है दिवाली के समझ दिवाली के बने चादी और जन्यु जन्यु के आउसर पर अनवस्त्र की पहली भेंट ठाकूर जी के नाम की चादी है घर में कौन सभी शुबत था रहे हो जन्म मतलब कोई बच्चे जन्म लिये तो या उनका नाम करने वोत्ते ना नाम रखना शादी और जनेयों के अवसर पर जनेयों मतलब ब्रह्मन लोग पहंटे ना चिके धम्म सूत्र तो इसे अनेक अवसर पर पहला अन्न वस्तर की पहली जोड़ियों के जाती है ूसे सत्रह उसे अवसर चिके नामसे नाम से की जाती है। आ देवरिकेन मुदलों मदली जाते हैं ठाकुरजी के नाम की जाती है ठाकुरवारी के ब्रामन साधु उरत कथावों के दिन घर घर घूमकर खतावचन करते हैं ठाकुरवारी के ब्रामन साथ मतलब ब्रामन जाती के भक्त लोग अब घर में गाओ में एक मंदिर हो तो सिर्फ हम एक ही जाती के भक्त लोग नहीं रहते हैं घर सभी धर्व के लोग भक्त बनने के लिए कौनसे भी बादाएं नहीं है तो उसी तरह इतरे हैं ब्रामन जाती मतों ब्रामन जाती के भक्त लोग रुत कथाओं के दिन जाते हैं लोगों के खलिहान में खलिहान मतलव खलिहान वो यो सकतर रूप से रखी गई खसल गटे वो यो सकतर रूप से रखी गई खसल कर दे खसल कर दे बिड़ेया राश्यन जाएटर अधन ठाकुरबारी के ब्रामन सादूर अता खताओं के तिन घर घर घुमकर कताव अचन करते हैं लोगों के खलिहान में जब खसल की दवनी खसल की दवनी मतलव इस दाने गेहो दान निकलने की प्रक्रिया नीचे शब्द है वो आप देख सकते हो दवनी होकर अनाज की डेरी तैयार हो जाती है तब ठाकुरजी के नाम अगमुवू निकालकर कि लोग अनाज अपने घर ले जाते हैं प्रयोग में लाने से पहले देवतागे ले निखालागया अम्ष् वही काहना मैं अमाशे दिमसा देवरी के नैवाध्यांत्य अन्थे पानाथ अड़िटत्रिल्री आरीदू अंधर आ उरिनल्ली यावदे रहिता वल्लदल्ली बढ़या तगदरे अधर नमसीन काके तो रासी माधी दाद मेले और मने के तेकर कोंड़ गुकोदक्चे तमूँचे अधि आवदे बड़े अगिरली कालव अगिरली आवदे बड़े अगिरली तो वंदु भागवन्ना अदेवरी अन्थे नथे तक दिरता आएत। वही कहते हैं लोगों के खलिहान में जब फसल की दवनी होकर अनाज की डेरी तैयार हो जाती है तब ठाकुर जी के नाम अगवुम निकाल कर ही लोग अनाज अपने घर ले जाते हैं अनाज मतलब काल ठाकुर बहरी के साथ अजिकाम्ष लोगों का संबंद बहुत ही गनिष्ट है गनिष्ट मतलब गहरा तोस्ट मंदिर के साथ लोगों का सभी क्या वो संबंद बहुत गहरा है गनिष्ट मतलब इसका अंत्य होता है कि लोग से बहुत हकती से देखते हैं ठीक ह प्रभाव गाउं के लोगों पर बहुत था बहुत भक्ति के रूप में लोग से देखते थे या बहुत दोरों देदे थे आदर से देखते गनिष्ट है मन आवर तन दोनोस्तर पर कृषी कारे से अपना बचा हुवा समय वे ठापुर बारी में ही बिथाते हैं। कारे से वे जरा समय लेकर आराम करते हैं उस समय बचा हुआ समय वे ठाकुरबारी में ही बिथा तो जब उनको समय बिताने के लिए जरा अउसर मिला तो आराम से समय बिदेने का मौका मिला तो वे क्या करते हैं जाकर ठाकुरबारी से ही ठाकुरबारी में बैट कर पतलब उस म सादो संतों का प्रवचन सुन और ठाकुरजी का दर्शन करवे अपना यह जीवन सार्थक माणते लगते है तो जब लोगों को समय मिलता है मौका मिलता है तो उस समय में जागर क्या करथे उस मंदिर में बैट करवे प्रवचन सुन कर प्रवचन सुन और ठाकुरजी का दर्शन कर तो उदर प्रवचन सुन कर और भगवान के दर्शन कर वे अपना जीवन सार्थक माणते है जब भी उन लोगों को समय मिलता है जाकर मंदिर में बैट कर दर्शन करते थे और उदर प्रवचन सुन कर अपना जीवन सार्थक मानते थें। उन्हें यहां महसूस होता है कि ठाकुरुबारी में प्रवेश्च करते ही वे पवित्र हो जाते हैं। देगे लोगों में यहां ऐसा एक भाना, क्या भाना था। लोग ऐसा मानते थें कि जब भी हम उस मन्दिर के अंदर जाते हैं, यहां मंदिर के मैदान में प्रवेश्च करते हैं उस समय क्या होते थे क्या माणते थे वे हम पवित्र हो जाते हैं ठाकुरुबारी में प्रवेश्च करते ही पवित्र हो जाते हैं उनके पिछले सारे पाप अपने आप खत्म हो जाते हैं तो इस तरह ओ ठाकुरुबारी का प्रभा लोगों पर उन गाम के लोगों लोग ऐसा मांते थे कि जब हम मंदिरों के महिदान में प्रवेश करते हैं हमारा पूरा तन से मन से हम क्या होते हैं पवित्र हो जाते हैं और एक क्या भावना था उनके पिछले सारे पाप उनके हातों से हुआ पिछले जीवन में पिछले सारे पाप क्या होते थे खत्म हो जाते हैं लोग इस तरह उस भगवाल पर बहुत भक्त यहां आदर से धेखते हैं ठीक है मिच्चो यहां तक हम ठाकुरबारी को प्रभाव उन गाउं के लोगों पर जिस तरह था और यह गाउं के सभी लोग मिलकर ठाकुरबारी लगों उस मंदिर में मंदिर पर लोग जिस तरह भक्ति थे ठीक है और अपने आपको नोहने जिस तरह मानते थे यह सब विशें हम आज देख लिए हैं बच्चो तो आगे अभी ठाकुरबारी और लेकर जी के उस गाउं के बारे में भी ज्यादा विशें हम समझना है वो आगे का हमें देखेंगे बच्चो धन्यवाद